नमस्कार, जोहार, जय हिंद। आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। देखिए, mukhyamantri maiya samman yojana को लेकर एक नया लिस्ट जारी हुआ है जो इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी चीज़ बताऊंगा कि आप लोगों को अभी क्या करना है जिससे आप लोगों के अकाउंट में पैसा आ जाए। और आप सभी को पता भी होगा कि mukhyamantri maiya samman yojana का दूसरे किस्त का भी पैसा आना शुरू हो गया है। अगर आपके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे जिससे आप लोगों के अकाउंट में पैसा आ जाए। और पैसा का वितरण हो रहा है, ये नहीं है कि पैसा का वितरण नहीं हो रहा है, लेकिन पहले किस्त जिस स्पीड से बांटा जा रहा था उस स्पीड से दूसरे किस्त का पैसा नहीं बांटा जा रहा है। और कल्पना सोरेन जी ने एक आदेश जारी किया है जो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको एक एक करके हर एक चीज़ के बारे में बताता हूँ और साथ ही साथ हर एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए, सबसे पहले आप लोग इसको देखिए। ये आप लोगों को पता होगा कि जब हमारा दूसरे किस्त का पैसा आना शुरू हुआ था तो उस समय ये नोटिस जारी किया गया था और बोला गया था कि करम पर्व के शुभ अवसर पर दूसरे किस्त का पैसा आप लोगों के अकाउंट में भेजा जाएगा। और ये हमारा अपडेट है 13 सितंबर का, यानी 13 सितंबर को ये हमारा अपडेट आया था और दूसरे किस्त का जो पैसा है 13 सितंबर से आना शुरू हुआ है। हो सके आपके अकाउंट में पहले किस्त का पैसा आ गया है लेकिन दूसरे किस्त का नहीं पैसा आया है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि अभी तक आपके अकाउंट में ना तो पहले किस्त का पैसा आया है और ना ही दूसरे किस्त का पैसा आया है। आपको तो लग रहा है कि आपने सब कुछ सही भरा है, आपने सब कुछ सही किया है, फिर भी आपके अकाउंट में अभी तक पैसा क्यों नहीं आया है। हो सके कुछ गलती हुआ होगा। आगे अभी मैं आपको लिस्ट दिखाऊंगा और बताऊंगा कि आपको क्या करना है। आप यहाँ पर इसको देखिए, इस चीज़ को आप लोग देख सकते हैं। और जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया कि दूसरे किस्त का जो पैसा है 13 सितंबर से आना शुरू हुआ है। और जैसे कि मुख्यमंत्री जी बोले थे कि 13 सितंबर से पैसा जो दिया जाएगा 45 लाख से भी अधिक महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा दिया जाएगा। तो देखिए, 13 सितंबर को ही सभी के अकाउंट में पैसा नहीं भेजा गया है, बल्कि 13 सितंबर से पैसा आना शुरू हुआ है। और जैसे कि मैंने शुरू में ही बोला कि पहले किस्त का पैसा जिस स्पीड से दिया जा रहा था उस स्पीड से दूसरे किस्त का पैसा आप लोगों के अकाउंट में नहीं भेजा जा रहा है। अब इसका कारण क्या है ये तो हमें भी नहीं पता है, लेकिन ये आप लोगों को भी पता होगा। जिस प्रकार का हमारा पहली किस्त का पैसा आ रहा था उस प्रकार से हमारा दूसरी किस्त का पैसा नहीं आ रहा है, ये आप लोगों को भी पता होगा। देखिए यहाँ पर ये जो अपडेट देख पा रहे हैं, सबसे पहले ना आप लोग इसके डेट को देख लीजिए, ये हमारा कब का अपडेट है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा 20 सितंबर 2024 का अपडेट है, मतलब 20 तारीख का ये हमारा अपडेट है। और देखिए 20 तारीख को भी बहुत कोई के अकाउंट में पैसा आया है। ऐसा नहीं कि पैसा नहीं भेजा जा रहा है, पैसा भेजा जा रहा है, लेकिन बहुत ही कम लोगों के अकाउंट में पैसा आ रहा है।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप ये 20 तारीख का अपडेट देख लीजिए। इस 20 तारीख के अपडेट में क्या लिखा गया है, तो इस अपडेट में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है। और ये जो आपकी योजना आपकी sarkar aapke dwar कार्यक्रम है, ये हमारा गढ़वा में हुआ था। और गढ़वा में देख लीजिए यहाँ पर मुख्यमंत्री Maiya Samman yojana का जो लाभुक है इनके अकाउंट में पैसा भेजा गया है और इनको कुछ इस प्रकार का देख लीजिए यहाँ पर डमी चेक दिया गया है। तो इसका मतलब ये है कि मुख्यमंत्री Maiya Samman yojana का पैसा भेजा जा रहा है, लेकिन दूसरी किस्त का जो पैसा है बहुत ही कम लोगों के अकाउंट में आ रहा है। इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि वहीं से पैसा नहीं भेजा जा रहा है। जब तक वहां से पैसा नहीं भेजा जाएगा तब तक आप लोगों के अकाउंट में पैसा कैसे आएगा। तो यहाँ पर दूसरी किस्त का जो पैसा है ना बहुत ही धीरे धीरे भेजा जा रहा है। हो सके आपके अकाउंट में भी आएगा पैसा, लेकिन आपको इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन सबसे पहले ना आप लोग इस चीज़ को देख लीजिए, यहाँ पर एक लिस्ट जारी हुआ है। ये मेरे गांव का मेरे पंचायत का लिस्ट है जो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर इस लिस्ट में अभी 20 महिलाओं का नाम है जिनके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है। और यहाँ पर इस लिस्ट में ये जो लिस्ट जारी किया गया है इसमें इनका बैंक अकाउंट का नंबर और आईएफएससी कोड गलत है। और हमारे गांव का जो सीएससी सेंटर वाले जो है, प्रज्ञा केंद्र वाले जो है, मैंने उनसे बातचीत किया तो वे मुझे बताए कि इनका अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड में गलती है। जैसे ब्लॉक में जाके पहले सुधार हो रहा था, ठीक है, लेकिन ये जो सुधार है ये आप अब प्रज्ञा केंद्र और सीएससी सेंटर में भी करवा सकते हैं। डेट पार हो गया है, लेकिन एक बार आप लोग अपने प्रज्ञा केंद्र वाले या फिर सीएससी सेंटर वालों से बात करके देख लीजिए, क्योंकि अभी भी सुधार हो रहा है, अभी भी आप सुधार करवा सकते हैं। मतलब जो बीडीओ जो सीओ लॉगिन है ना, बहुत सारे सीएससी सेंटर वाले और प्रज्ञा केंद्र वाले को दिया गया है, तो आप वहीं से फिर से सुधार करवा सकते हैं। आप एक बार उनसे कांटेक्ट करके पता कर लीजिए कि आपका अभी किसी भी प्रकार का कोई गलती तो नहीं हुआ है। आपको लग रहा है कि आपने सब कुछ सही सही भरा है, आपने ऑफलाइन वाला फॉर्म भरा था, आपने ऑनलाइन वाला फॉर्म नहीं भरा है। ऑनलाइन वाला फॉर्म वही सीएससी सेंटर वाले या फिर प्रज्ञा केंद्र वाले भरे होंगे। किसी भी कारण बस कुछ भी दिक्कत हुआ होगा जिसके कारण आप लोगों के अकाउंट में पैसा नहीं आया है, तो इसीलिए आप लोग एक बार सीएससी सेंटर वाले या फिर प्रज्ञा केंद्र वाले से जरूर से जरूर कांटेक्ट करें। आपको यहाँ पर ब्लॉक भी जाने का जरूरत नहीं है, बीडीओ सीओ ऑफिस भी नहीं जाना है। बस आप लोग एक बार क्या करिए, प्रज्ञा केंद्र वाले सीएससी सेंटर वाले से एक बार कांटेक्ट कर लीजिए, क्योंकि अगर मैं इस लिस्ट को अगर आप लोगों को पूरा दिखाऊं ना तो आप लोग देख सकते हैं इस लिस्ट में क्या क्या चीज़ है। देखिए इस लिस्ट में सबसे पहले तो नाम है, फिर यहाँ पर अकाउंट नंबर है, फिर यहाँ पर आईएफएससी कोड है। और जब मैंने बात किया तो मुझे पता चला कि अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड में गलती होने के कारण पैसा नहीं आया है। और देख लीजिए यहाँ पर एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार करके देखिए यहाँ पर अमाउंट भेजा गया है।
लेकिन इन लोगों के अकाउंट में पैसा घुसा ही नहीं है। क्यों नहीं घुसा है? क्योंकि यहाँ पर इनका बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड गलत है, इसीलिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा डिटेल देख लीजिए, पूरा लिस्ट जारी हुआ है, ठीक है, पूरा लिस्ट यहाँ पर जारी हुआ है और यहाँ पर पैसा तो भेजा गया लेकिन पैसा यहाँ पर आया ही नहीं, पैसा यहाँ पर आया ही नहीं। तो मैं आपको यही चीज़ बोलूँगा, अभी आपको एक ही काम करना है। अभी आप क्या करिए, जो आपके गांव में आपके पंचायत के जो सीएससी सेंटर वाले जो होंगे ना, उनसे एक बार आप लोग जरूर से जरूर भेंट करिए, उनसे एक बार जरूर से जरूर आप लोग बातचीत करिए। आपको यहाँ पर अभी ब्लॉक भी जाने का जरूरत नहीं है, आपको ना तो सीओ ऑफिस जाना है और ना ही आपको बीडीओ ऑफिस जाना है, क्योंकि सीओ ऑफिस बीडीओ ऑफिस जाके आप लोगों का कुछ भी काम नहीं बनेगा, क्योंकि जो डेट दिया गया था सुधार कराने का वो डेट खत्म हो चुका है। अब अगर कुछ होगा तो आपका सीएससी सेंटर या फिर प्रज्ञा केंद्र वालों से ही होगा, क्योंकि बहुत सारे बीडीओ सीओ अपना जो आईडी पासवर्ड है सीएससी वाले को दे दिए हैं, ताकि लोगों का ये जो दिक्कत है, जो समस्या है, इसका समाधान हो, जो भी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो। इसीलिए आईडी लॉगिन जो भी है सीएससी वालों को दे दिया गया है, बीडीओ और सीओ वाला। तो आप एक बार सीएससी वालों से बातचीत कर लीजिए, अगर वहां से आप लोगों का कुछ उपाय होता है तो सही है, और नहीं अगर कुछ होता है तब आप लोगों का भी इंतजार करना पड़ेगा। और दो बहुत ही बड़ी अपडेट है, देखिए 22 सितंबर को एक हमारा मैया सम्मान सम्मेलन होने वाला है और यहाँ पर कल्पना सोरेन जी मैया सम्मान यात्रा निकालने वाली है। इसको लेकर भी एक अपडेट आया हुआ है, आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, लिखा गया है कि कल्पना निकालेंगी मैया सम्मान यात्रा। और ये जो मैया सम्मान यात्रा कल्पना सोरेन जी जो निकालने वाली है, ये हर एक विधानसभा विधानसभा हर एक जगह पे निकाला जाएगा और आप लोग यहाँ पर अपना जो भी समस्या है इनको बता सकते हैं। आप देख लीजिए यहाँ पर जो अपडेट दिया गया है, मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़ के सुना देता हूँ कि अपडेट क्या है हमारे पास, कि विधानसभा चुनाव को लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा भी अपनी सक्रियता बढ़ाने जा रहा है। भाजपा की परिवर्तन यात्रा के जवाब में झारखंड मुक्ति मोर्चा अगले सप्ताह से मैया सम्मान यात्रा निकालेगा। देख लीजिए अगले सप्ताह से यहाँ पर जो जेएमएम जो है, झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है, ये यहाँ पर मैया सम्मान यात्रा निकालने वाले हैं। इसका नेतृत्व हेमंत सोरेन की पत्नी और विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन करेंगी। इसमें झारखंड मुक्ति मोर्चा महिला मोर्चा के कार्यकर्ता विधानसभावार जाकर मैया सम्मान यात्रा निकालेंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार का मैया सम्मान यात्रा यहाँ पर निकलने वाला है। विधानसभा विधानसभा में जा जाकर, जैसे हमारे झारखंड में टोटल इक्यासी विधानसभा सीट है, मतलब समझिए कि हर एक जगह पर ये यात्रा निकाला जाएगा। और देख लीजिए यहाँ पर एक सम्मेलन भी होने वाला है, एक सम्मेलन भी होने वाला है 22 तारीख को, 22 सितंबर को एक हमारा सम्मेलन होगा। इस सम्मेलन में सीएम भी भाग लेंगे और बहुत सारी महिलाएं भी भाग लेंगी, हजारों महिलाएं भाग लेंगी। और जिनके अकाउंट में पैसा नहीं भेजा गया है इनके अकाउंट में भी पैसा भेजा जाएगा। अब देखिए क्या है कि हेमंत के सम्मान में मैया सम्मेलन 22 को, यानी 22 सितंबर को यहाँ पर।
रांची में मुख्यमंत्री मैया सम्मान सम्मेलन होने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो अपडेट दिया गया है, देख लीजिए कहाँ होगा, कहाँ क्या होने वाला है। आप इसको देख लीजिए, यहाँ पर लिखा गया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अगुवाई वाले इंडिया गठबंधन सरकार की योजना मैया सम्मान सम्मेलन का आयोजन 22 सितंबर को रांची के आईटीआई बस स्टैंड बजरा में किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं 22 सितंबर को रांची में यह सम्मेलन या कार्यक्रम होने वाला है। और देखिए पैसा का जो वितरण है ना, 13 सितंबर से हमारा दूसरी किस्त का पैसा का वितरण होना शुरू हुआ है। और अभी जो योजना चल रही है आपकी sarkar aapke dwar, इस योजना के माध्यम से भी लोगों के अकाउंट में पैसा भेजा जा रहा है। जैसे कि मैंने आपको गढ़वा जिला का दिखा दिया, एक दिन पहले मैंने आपको जो अपडेट दिया था उसमें मैंने आपको जामताड़ा जिला में भी दिखाया था कि वहाँ पर भी पैसा का वितरण हो रहा है। और देखिए आगे हमारी ये जो योजना है ना आपकी sarkar aapke dwar, ये हमारा 24 तारीख तक ये योजना चलेगी, ठीक है। और देख लीजिए अभी जो हमारा डेट जो बचा हुआ है, कहाँ कहाँ ये हमारा अब होने वाला है, किस किस जिला में पैसा का वितरण होगा। तो देख लीजिए 21 सितंबर को हमारा कोडरमा और चतरा जिला का यहाँ पर ये योजना होने वाला है, आपकी sarkar aapke dwar योजना होने वाला है, कोडरमा और चतरा में होने वाला है, इसका सम्मेलन चतरा में होगा। तो 21 सितंबर को आप लोगों के अकाउंट में पैसा भेजा जाएगा, कोडरमा चतरा जिला में भेजा जाएगा, साथ ही साथ जो भी बाद बाकी जो भी जिले होते हैं उन जिलों में भी पैसा भेजा जाएगा। 22 तारीख को यहाँ पर कोई भी योजना का सम्मेलन नहीं होगा, क्योंकि 22 तारीख को रांची में हमारा मुख्यमंत्री मैया सम्मान सम्मेलन होने जा रहा है। तो 22 तारीख को यहाँ पर आपकी sarkar aapke dwar योजना नहीं होगा। इसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पर 23 सितंबर को हमारा खूंटी और सिमडेगा जिला के लिए ये योजना होना है, मुख्यमंत्री जी जाएंगे और दोनों जिलों के मध्य में ये प्रोग्राम होगा। और 24 सितंबर को हमारा साहिबगंज में होगा, साहिबगंज के भोगनाडीह में होगा और भोगनाडीह मुख्यमंत्री जी जाएंगे और वहीं से आप लोगों के अकाउंट में पैसा का हस्तांतरण करेंगे। लेकिन एक बात तो फिक्स है, एक बात तो फिक्स ये है कि जिस प्रकार का पहली किस्त का पैसा आप लोगों के अकाउंट में भेजा गया था, उस प्रकार से दूसरी किस्त का पैसा आप लोगों के अकाउंट में नहीं भेजा जा रहा है। अब इसका कारण क्या है ये तो खुद मुख्यमंत्री जी ही जाने और उनके कर्मचारी जाने, लेकिन आप लोग बस अभी एक ही चीज़ करिए, जो मैंने आपको बताया सीएससी सेंटर जाके एक बार आप लोग इस चीज़ को भी पता लगा लीजिए और थोड़ा सा इंतजार करिए, आपके अकाउंट में भी पैसा आएगा। और देखिए हम लोग अपने से तो कुछ भी नहीं बोलते हैं, जो अपडेट आता है, जो पेपर में दिया जाता है, उसी के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को बताता हूँ, समझाता हूँ। जैसे कोई कोई बोलते हैं कि सर आप झूठ बोल रहे हैं, भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, जो अपडेट आता है उसी अपडेट के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि पैसा इस दिन इस दिन आ सकता है। अब पैसा, अब मुख्यमंत्री जी ने भी खुद बोल दिया है कि 13 सितंबर को उन्होंने खुद बोला है कि आज मैं 45 लाख महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा डालूंगा। तो भाई कहाँ डाला गया, बल्कि उस दिन उस चीज़ का शुभारंभ किया गया, उस चीज़ का शुरुआत किया गया, लेकिन पैसा तो नहीं आया। तो यहाँ पर मैं कुछ भी झूठ नहीं बोलता हूँ, बल्कि जो अपडेट आता है, जो पेपर में दिया जाता है, उसी के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को समझाता हूँ। अब यहाँ पर देख लीजिए मुख्यमंत्री जी कब आपके अकाउंट में पैसा भेजेंगे, उनके कर्मचारी जब भी आप लोगों के अकाउंट में पैसा भेजेंगे तभी आप लोगों के अकाउंट में पैसा आएगा। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।